प्रश्नबैंक हल कक्षा दसवीं गणित में अध्याय आठ त्रिकोणमिति का परिचय का हम अध्ययन करेंगे और यह वार्षिक परीक्षा में अधिभार इस चैप्टर से है। एक एक अंक के छह प्रश्न और दो अंक का एक प्रश्न यहाँ से पूछा जाना है। कुल आठ अंक का यह चैप्टर है। सही जोड़ी पूछी जाएंगी, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों से संबंधित यहाँ से सही जोड़ी पूछी जाएंगी। तो चलिए सही जोड़ी का मिलान हम यहाँ पर कर देते हैं। साइन थीटा सबसे पहले हमारे पास है साइन थीटा, तो साइन थीटा के सामने इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर देखिए, सही उत्तर साइन थीटा के सामने यह आ जाएगा लंब बटे कर्ण। तो यहाँ पर आ जाएगा, पहले वाले का उत्तर हो जाएगा लंब बटे कर्ण। फिर दूसरे वाले में देखिए sec theta into cos theta, यानी एक दूसरे के व्युत्क्रम है, इनका मान प्राप्त हो जाएगा एक, तो सेकंड के सामने आ जाएगा एक। फिर थर्ड में देखिए टेन तीस अंश, टेन तीस अंश का मान होता है एक बटे करणी तीन, तो तीसरे नंबर पर प्राप्त होगा एक बटे करणी तीन। यहाँ पर देखिए पहले नंबर पर लंब बटे कर्ण, दूसरे नंबर पर प्राप्त हो गया एक, तीसरे नंबर पर प्राप्त हो गया एक बटे करणी तीन। चौथे नंबर पर देखिए कॉट थीटा लिखा हुआ है। कॉट थीटा वास्तव में अंडर रूट कॉसेक वर्ग थीटा माइनस वन, अर्थात यहाँ पर चौथे नंबर पर प्राप्त हो जाएगा अंडर रूट कॉसेक वर्ग थीटा माइनस वन, क्योंकि हमें पता है वन प्लस कॉट वर्ग थीटा बराबर कॉसेक वर्ग थीटा होता है, तो कॉसेक वर्ग थीटा माइनस वन कर देंगे और अंडर रूट लगा देंगे तो कॉट थीटा हमें प्राप्त हो जाएगा। सेक 90 माइनस थीटा क्या होता है? कॉसेक थीटा, एक दूसरे के पूरक कोण है, तो सेक 90 माइनस थीटा को हम क्या लिख देंगे पांचवें नंबर में यहाँ पर कॉसेक थीटा। सही जोड़ी का प्रश्न क्रमांक दो, यहाँ पर देखिए कॉसेक साठ अंश, कॉसेक साठ अंश का मान कितना है? दो बटे करणी तीन, तो यहाँ पर पहले का उत्तर हो जाएगा दो बटे करणी तीन। फिर देखिए टेन नब्बे माइनस थीटा, टेन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है? कॉट थीटा होता है, तो यहाँ दूसरा उत्तर हो जाएगा कॉट थीटा। फिर देखिए टेन साइन अड़तालीस अंश इंटू सेक बयालीस अंश और कॉस अड़तालीस अंश इंटू कॉसेक बयालीस अंश, किसी एक को यदि हम बदल देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? देखिए साइन अड़तालीस अंश को, ये देखिए ये अड़तालीस अंश है, इंटू सेक बयालीस को यदि हम कॉसेक अड़तालीस पे बदल दें, और इसी प्रकार देखिए कॉस अड़तालीस है, कॉस अड़तालीस लिख दिया, और कॉसेक बयालीस को यदि हम सेक बयालीस में बदल दें, सेक अड़तालीस में बदल दें, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, तो अब देखिए ये देखिए एक दूसरे के व्युत्क्रम का गुणा तो एक होता है, यहाँ भी एक दूसरे के व्युत्क्रम का गुणा एक होता है, तो एक और एक मिलकर यहाँ पर दो प्राप्त हो जाएगा। तो तीसरे के सामने हमें क्या प्राप्त होगा? तीसरे का उत्तर होगा दो।
फिर चौथे का उत्तर क्या होगा, साइन वर्ग थीटा धन कॉस वर्ग थीटा, तो हमें पता है सर्वसम्मी का एक है, इसका मान एक प्राप्त होता है। और टेन नाइन्टी, टेन नाइन्टी का मान क्या होता है, अनंत होता है, यह पांचवे के सामने हम अनंत कर देंगे। फिर सही जोड़ी क्रमांक तीन देखिए, साइन सॉरी सेक वर्ग थ्री थीटा माइनस टेन वर्ग थ्री थीटा, तो हमें पता है कि ये थीटा है और यहाँ पर वन प्लस टेन वर्ग थीटा बराबर सेक वर्ग थीटा है। जब टेन वर्ग थीटा का हमने पक्षांतर कर दिया सर्वसमिका दो से, तो हमें क्या प्राप्त होगा, एक प्राप्त होगा। तो पहले का उत्तर कितना प्राप्त हुआ, एक प्राप्त हुआ। अब दूसरे का देखते हैं, two into tan theta into cot theta, tan और कॉट दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रम है जिनका गुणनफल एक प्राप्त होता है और दो एकम दो, यहाँ पर यह कितना प्राप्त हो जाएगा, दो प्राप्त हो जाएगा। अब तीसरे का सही उत्तर क्या है, वन प्लस टेन वर्ग थीटा बराबर होता है सेक वर्ग थीटा, यहाँ पर आ जाएगा सेक वर्ग थीटा, सर्वसमी का क्रमांक दो है। फिर यहाँ देखिए कॉसेक वर्ग थीटा माइनस वन बराबर कॉट वर्ग थीटा होता है, क्योंकि वन प्लस कॉट वर्ग थीटा बराबर कॉसेक वर्ग थीटा, तो उसी का जब वन का पक्षांतर कर दिया तो कॉसेक वर्ग थीटा माइनस वन बराबर कॉट वर्ग थीटा, तो यहाँ जाएगा कॉट वर्ग थीटा। अब ये क्या बचा, कॉसेक नब्बे माइनस थीटा, यानी कॉसेक का पूरा कोण होता है सेक थीटा, तो पांचवें नंबर पर यहाँ पर हो जाएगा सेक थीटा। अगली सही जोड़ी देखिए, यहाँ पर है वन प्लस कॉट वर्ग थीटा, वन प्लस कॉट वर्ग थीटा बराबर होता है कॉसेक वर्ग थीटा, तो पहले का आ जाएगा कॉसेक वर्ग थीटा। फिर दूसरे में देखिए, दूसरे के सामने क्या होगा, सेक थीटा, सेक थीटा बराबर तो होता है एक बटे कॉस थीटा, तो हम यहाँ लिख देंगे एक बटे कॉस थीटा। फिर तीसरे में देखिए, तीसरा क्या है, साइन वर्ग थीटा धन कॉस वर्ग थीटा बराबर एक, अभी हमने किया है, तीसरे के सामने एक हो जाएगा। टेन साठ अंश का मान होता है करणी तीन, तो चौथे के सामने हम क्या लिख देंगे, करणी तीन। और पांचवा है सेक नाइन्टी माइनस थीटा तो होता है कॉसेक थीटा, तो यहाँ पर हो जाएगा कॉसेक थीटा। अब ले लेते हैं सही जोड़ी क्रमांक पाँच, वन प्लस टेन वर्ग थीटा सर्वसम्मी का क्रमांक दो है, होता है सेक वर्ग थीटा, तो यहाँ पहला उत्तर आ जाएगा सेक वर्ग थीटा सही जोड़ी में, या सही उत्तर हम लिख दें उसको। फिर दूसरा उत्तर क्या हो जाएगा, टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है, तो यहाँ जाएगा कॉट थीटा। फिर under root one minus cos वर्ग थीटा बराबर होता है साइन थीटा, यहाँ पर तीसरे नंबर पर प्राप्त हो जाएगा साइन थीटा। फिर वन प्लस कॉट वर्ग थीटा बराबर होता है कॉसेक वर्ग थीटा, सर्वसमिका नंबर चार है, ये हो गया कॉसेक वर्ग थीटा। और फिर पांचवें नंबर पे देखिए साइन पैंतालीस अंश का मान होता है one upon under root two, तो ये आ गया one upon under root two. सही जोड़ी क्रमांक छः देखिए, साइन साठ अंश का मान देखिए, साइन साठ अंश क्या होता है under root three upon two, तो पहला उत्तर आ गया under root three upon two, sine साठ अंश का मान हो गया। फिर दूसरा है वन प्लस टेन वर्ग थीटा क्या होता है, सेक वर्ग थीटा होता है, यह भी सर्वसमिका क्रमांक दो है। देखिए सर्वसमिका से संबंधित बहुत सारे प्रश्न यहाँ पर पूछे जा रहे हैं। वन अपॉन सेक थीटा को हम लिखेंगे कॉस थीटा, तो तीसरे नंबर के सामने हम लिख देंगे कॉस थीटा। फिर चौथे नंबर के सामने देखिए कॉस वर्ग थीटा साइन वर्ग थीटा, देखिए सर्वसमिका एक को पलट कर लिख दिया गया है, जिसका मान भी कितना होता है, एक ही होता है। फिर देखिए पांचवा नंबर कॉसेक वर्ग थीटा माइनस वन क्या होगा, वन प्लस कॉट वर्ग थीटा बराबर कॉसेक वर्ग थीटा होता है, वन का पक्षांतर कर दिया तो कॉट वर्ग थीटा शेष बचा, कॉट वर्ग थीटा। अब देखिए यहाँ पर नीचे जो सवाल दिए गए हैं ये दो अंकों में पूछे जाने वाले सवाल हैं। इन सभी के हल जो हैं हमारे इस चैनल में पहले ही अपलोड कर दिए गए हैं, इन्हें समझिए और अच्छी तरह से हल करने की प्रैक्टिस कीजिए। आज की क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।